Hello guys! Welcome back to this channel and continues to the previous video which was part 1 of the novel Alice in Wonderland Chapter 1 Down the Rabbit Hole. This will be part 2. I will recap some part 1, but it will be much time. If you want, you can pause and see some slides of part 1, so that you will remember the story and you will forget about the story, so that you will forget about the story. Here, this is part 1. This is part 2. This is part 2. This is part 1 and now we will start with part 2 slides. There was nothing so very remarkable in that nor did Alice think it so very much out of the way to hear the rabbit say to itself. If you do not know, you will start with the same color, the color of the white color. I know that there will not be a color of the color that will not be unique. However, if you put one color, there will be white colors and white colors. को लगे होते हैं लेकिन अगर अच्छानक शुन्दर युनिक कॉटेन आपके सामने आजाए चो अलग अलग रंग उसे इतनी सुन्दर डिजाइन में लगा है तो फरा पुलोंगे अरे वो देखो कितना अच्छा पर्दा है ना अब अब अधे रिमार करोगे यहां वो अच् रहा है यह यह चिती बात करहिहें ना फ्这ंपने बात अलनल राए लोग यह ज़ले हैं की बिलकुल नॉर्मल चेजों से बिलकूल अलग मिल्कुल अलग ज़ग कि मैंना भी पढ़्य का एक्जाम्पल लिया था ना, किया पढ़्ये नॉर्मल पढ़ों से बिल्कुल अलग था ना, वह उनीग था लेकिन यूसे एसले रबड मों कुछ भी आउट अफ दॉए नहीं लगा, जब राबड कह रहा था वो खुझ से गह रहा था, खुझ से गह यहाँ पर में कुछ पॉइंट आट करना चाहूंगी, यहाँ पर it यूज हुआ है, ना कि him, या फिर her, यहाँ पर it इसलिए यूज हुआ है, कि जब हम जानते नहीं है कि कोई male है या female है, तो फिर हम यूज करेंगे it, लेकिन अगर हम जानते हैं male है, तो फिर हम यूज करेंगे herself, फिर हम मार्क करेंगे herself, तो यहाँ पर itself हिंगे, Alice को भी नहीं पता, और हम को भी नहीं पता, कि वो rabbit male है, या female है, वो क्या कह रहा था, लेकिन वो खुद से, वो कह रहा था, Oh dear, oh dear, I shall be late, वो यह बोल रहा था, when she thought it over afterwards, it occurred to her that she ought to have wondered at this, but at the time, it all seemed quite natural, यानि कि जब उसने इस बात को थोड़ा एक और बार सोजा, तो फिर उसे लगा, कि यहाँ उसे इसके बारे में तुबारा सोचना चाहिए था, wonder करना चाहिए था, थोड़ा सोचना चाहिए था, उसे यह लगा, ought to have, यहाँ पर ought to have का हम और detail में, deep में मतलब जान लेते हैं, ought to have का, ought to, पहले हम ought to जानते हैं, फिर ought to have, ought to और ought to have बिल्कुल डिफरेंट है, यहाँ पर ought to का मतलब भी जानते हैं, ought to एक model verb है, जिसका मतलब दो मतलब होते हैं, पहला मतलब है, desired और ideal, मनो कामना या फिर ideal, they ought to have more parks in the city, यानि इस city में और पार्क होने चाहिए, we ought to eat lots of fruits everyday, यानि हमें रोज बहुत सारे फल खाने चाहिए, ऐसा एक और एक्जाम पर आप मज़े comment box में लिखके बताइए, अब दूसरा मतलब जानते हैं, what is likely or probable, यानि जो likely हो या probable हो, the show ought to take about 2 hours, so we'll be home by 12 pm, यानि कि show को लगबग, show को लगबग, show को लगबग, दो घंटे लेने चाहिए, यानि कि तो इसलिए हम घर 12 बजे तक आ जाएंगे, there ought to be some good movies at the cinema this weekend, यानि इस cinema पर कुछ नई-नई movies होनी चाहिए, इस weekend पर, weekend बाने Sunday, week का end, Sunday बगरा, ought to plus have, यानि ought to ठीक है, ought to का मतलब हमने जान लिया, पहला मतलब, desired और ideal, और दूसरा मतलब, जल्दी से बताईए, दूसरा मतलब है, probable, या फिर, या फिर, likely, प्राबबल या फिर, likely, या पर एक्जाम्पल्स भी देख लिएजिए, आप नए-ने एक्जाम्पल्स भी मुझे कॉमन बॉक्स में जरूर लिखके बताईए, ताकि मैं उनको देख सको, और मुझे भी मज़ा आजाएगा, आपके एक्जाम्पल्स पढ़ कर, टु प्लस हाव यानि, टु थेक है, समझ में आ गया, रिखके मतले हमने समझ लिया, लिकिन एक्जाम्पल्स प्लस है मतलम भी बहार लेते हैं, desired or ideal in the past but which didn't happen it can express regret यानि कि आप चाहते थे क्या आपकी मनो काम नथी कि ऐसा हो पास्ट में यानि भूत काल में आप चाहते थे कि ऐसा हो लेकिन वो ऐसा नहीं हुआ ऐसा नहीं हुआ और रिग्रेट यानि रिग्रेट करने रिग्रेट की सेंस में हो सकते हैं यानि कि तुम्हें गेट बंद करने न चाहिए था ताकि अगर तुम्हें गेट बंद करने न चाहिए था अगर तुम gate बंद कर देते तो फिर cat बाहर नहीं निकल पाती You ought to have locked the gate then the cat wouldn't have got out एक और example जानते हैं I often think that I ought to have studied maths not arts याने कि मैं कभी कबार सोच रही हूं कि मुझे maths पढ़ना चाहिए था ना कि arts ought to have अब आगे भरते हैं भरते हैं ought to versus should याप Spiderman versus Ironman, Ironman versus Batman में कौन जीता है मैं जब देखी तो मुझे तो लगते Spiderman जीता है अब ought to versus should देखते हैं कौन जीता है formal में कौन जीता है और informal में कौन जीता है बहुत हाँ सिमल है यानि वो दोनों सेम ही हैं लेकिन और 2 is more formal than should विशना की।iones 돼ud.도 formal way में बात करते हैं अगर आप formal way में बात करें तो फिर आप ought to यूज कीजीए लेकिन अगर आप informal way में बात करें तो फिर आप should यूज कीजीए तो फिर यहाँ पर कौन जिता अगर हम formal way में कह रहे हैं तो फिर ought to जीत गया, ought to versus should में, लेकिन अगर हम informal वे में चुज़ के बात कर रहे हैं, और फिर कौन जी तब should जीत गया, ought to versus should में कौन जी तब जान चुके हैं, अब ought to is more formal than should, यानि ought to ज्यादा formal है should say, for example, there ought to be more street lights in the city, यानि कि city में और street lights होनी चाहिए, यहाँ पर अगर आप किसी M में ले, में या फिर किसी officer, या फिर officially बात कर रहे हैं, फॉर्मल में में, तो फिर आप उस करेंगे, ought to, यह आप कौन से में में बात करेंगे, फॉर्मल, मेरी handwriting अच्छी नहीं है, पस्ट बार बोल रहे हैं, यह फॉर्मल में हुआ, लेकिन अगर आप informal में या जैसे कि अपने दोस्त या फिर आपने किसी relative से बात कर रहे हैं, तो फिर आप क्या यूज करेंगे, आप यूज करेंगे, अपने किसी इंफॉर्मल में बात करना चाहते हैं, जैसे कि अपने दोस्त या फिर कोई किसी और से, जो इनफॉर्मल में अगर आप करना चाहते हैं, तो फिर आप कहेंगे, There should be more street lights in the city दोना का मतलब तो सेम है लेकिन और to formal way में यूज होता है और should informal way में यूज होता है Should informal way में और to formal way में यूज होता है आशा है कि आप कुसका difference पता चली गया होगा अब थोड़े example से भी जान लेते हैं एक example से होगा दूसरे example देखते हैं You really ought to walk your dog more He's so fat यह हुआ formal और to use करें और यह formal way में यूज हुआ You really should walk your dog more He's so fat यानि कि यहाँ पर हुआ यहाँ पर क्या हुआ? The formal way here is informal काउंज आइ? informal यहाँ पर, informal way में बात कर रए हुआ है यहाँ पर should use हुआ है और यहाँ पर ought to use हुआ है यहाँ पर में तो हुआ हुआ है आप किसी officer यह पर किसी बहुत government यह पर किसी MLA से बात करेंगे यह इसे नहीं बात करेंगे आपका कोई दोस्त हो जिसका डॉट बहुत थाज बात है अब तक तो आपको पकका समर्ज महीं आगया होगा है ना? अब आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं हाँ, ought to have wondered at this but at the time it all seemed quite natural अब आगे बढ़ते हैं but when the rabbit actually took a watch out of its waistcoat, pocket and looked at it and then hurried on he hurried on यानि की took a watch out take out या फिर take out एक phrasal verb है यहाँ पे took out, took the watch यहाँ पे took a watch out एक phrasal verb की तरह से use हुआ है और इसका मतलब होता है अपनी watch निकाला अब it's waistcoat यहाँ पे waistcoat का क्या मतलब है चलिए अभी जानते है waistcoat यहाँ पे coat से पता चली गया होगा coat है कोई देखिए waistcoat यहाँ पे देखिए इस rabbit ने waistcoat पहन रखा है यहाँ पर रबिट है यहाँ देख रहे थी यहाँ पर एक चीज़ मिसिंगे आमने प्रीवेस में देखा था कि इसके ब्लू आइज थी लिकन इसके ब्लाक आइज है ब्लू होनी चीए है ना प्रीवेस पार्ट में देखा था उसके आइज ब्लू थी ब्लू कर देता है इसके ब्लू कर देता है इसके ब्लू कर देता है इसके ब्लाक थी इसके ब्लू कर देता है लेकिन बूत लग रहा है लेकिन बूत लग रहा है लेकिन इस की आयसा ब्लू हाने चाहिए लेकिन रचाया चाहिए घरी तो बनेगा प्रीवियर पर्ट में हमने देखा था रड़ वाइट कलयर का था और इसकी आइए भेढ़ काल घर जैंक से वेस्ट कोट के सर लेख कर देख रहा है कि रखिए अभी अ Caleb केट की पॉकेट में से निकाल रहा है लेकिन इसमें ब्लाक आइज थी ब्लू होनी चाहिए अब देखिए अब यह भी हाँ पर भी इसने वेस्ट कोट पहना हुआ है इस आदमी ने किसी का वेट कर रहा है या फिर रगता है लग रहा है क्या है बहुत हैंडसम मैं आपको पता हम बेल हो ब्यूटिफुल लग रहे है तब हम उस करेंगे हैंडसम वेस्ट कोट यहाँ पर यह ब्रहशने कर 聲 Queens यह यह ब्रहशन रहा हैं वूफ मक्तलब होता है लिए बता देती हूं है लीं जैसे आप कहते हो झाल व्र्नीस यरी फिशल भिशल सभिस carry on, carry on, वैसे ही होता है, hurry on लेकिन, देखे, for example, अगर आप कहीं जा रहे हो और आप कहीं सड़क पे जा रहे हो, कई जल्दी में आपको जैसे office में जाना और आप लेट हो गए हो, आप जल्दी से भाग रहे हो जल्दी से पैदल जारे हो, कि आपको पैदल जा रहे हो, मानिए, तो को stranger आपको रोकता है और फिर पूचता है फिर पूचता है, आप कहा जा रहे हो, आप बोलोगे, मैं अभी अपने office में जा रहा हूं और लेट हो गया, मैं भी चलता हूं, फिर most stranger बोलेगा, ओके, carry on, जानी फिर चलते रहो, फिर आप अपने, पर आप दुबारा जैसे आप गए थे, वैसे ही, जल्दी जल्दी चलने लग जाओगे न, तो ऐसे ही, hurried on, उसने, वो जा रहा था, पहले भी वो, भाग, पहले जा फिर वाद में हरीड आप, फिर बात में वो दुबारा जल्दी में चलना, जाजाए, जाय रहा था, है, आई इस स्टाटेट तो हर फीट, स्टाटेट तो हर फीट का होता है, पहले अपको एक चीज बताना चाहूंगी, दखे, अगर आप नोरमली कोहीं बैठे हैं, तर जब चया ख़दम गएगी आप कैसे उठेंगे अराम से उठेंगे ना अगर आप कह रहे हैं स्टार्ट तूहर फीट स्टार्ट तूहर फीट तो अप उठेंगे अप ऐसे उठेंगे देखिए यहाँ पर पूम ऐसे बेठे हैं और चानक से उठ गए है चानक से उठ गए है तुसे हम कहेंगे started to her feet for it flashed across her mind that she had never before seen a rabbit with either a waistcoat pocket or a watch a watch to take out of it and burning with curiosity यहाँ पर कॉमा लगा रहा है देख लीजिए तक यहाँ बाद में confused नहों कुछ कभी कबार हो सकते हैं मैं भी हुई थी पहले देखिए देखिए यह रबट था she had never before seen यानि कि उसने पहले कभी नहीं देखा उसने पहले कभी नहीं देखा कि एक ऐसा यह रबट इसके वेस्ट कोठो उसमें पॉकेट में से वह वाल्ष निकाले उसने असा कभी नहीं देखा था ऐसे इतने जग्यासा थी उसमें इतने जग्यासा थी उसने जग्यासा से ran across the field means burning with curiosity मितलब बहुत जग्यासा थी उसे burning with curiosity she ran across the field sorry field after it unfortunately was just in time to see it pop down a large rabbit hole under the hedge यहाँ पर कितने मीनिगे 1 2 3 4 4 है अगर आप इसको भी count कर रहें जिसका मतले मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि खरगोश यह जने जानती नहीं थी कि हाँ अगर जानकर गोश राबिट कि राकर गोश फिमेल है यह स्टे का यह जानती है नहीं कि रहां तो फिल्ड में गई लेकिन इसका यहाँ पर मैं बताना चाहती हूँ अक्रॉस और अलॉंग डिफरेंस चलिए अक्रॉस का पहले जानते हैं अक्रॉस अक्रॉस यानिकि किसे टू डाइमेंशनल चीज पे टू डाइमेंशनल लमाने जिसकी लेंथ और बड़त हूँ हाइड नहीं हो तो उस पे उससे गुजरना या पर उसके एक साइड से दूस अब यह तो डाइमेंशनल फील्ड है देखिए इसके लेंथ और ब्रेड्थ है हाइड नहीं है और यह लड़की इसको इसके एक साइड से दूसरे साइड जा रही है तो फिर इस केस में हम यूज करेंगे अक्रॉस अब एक और एक्जम्बल जान लेते हैं देखिए यह एक भेडिया है और अब देखिए कैसे जाएगा यह टू-डाइमेंशनल रोड इसकी लेंथ है ब्रेड्थ है लेकिन हाइट नहीं है उसको डाइमेंशनल रोड तो एक साइड से दूसरे साइड जा रहे है तो फिर इस के लिए हम यूज करेंगे अक्रॉस और कैसे यूज करेंगे देखिए दव वुल्फ इस वाकिंग अक्रॉस दरोड यानि वह रोड के एक साइड से दूसरे साइड जा रहा है जा रहा है एक और एक्जम्बल लेते हैं यह तो डॉक्स का होगा डॉक्स का जादा सार घ्री एक होता है ना रेड मेनी कम ओन ग्रीन वैसे समझा रहे हैं तो रेड ने रहों को और पिर एक डॉक्स अक्रॉस रॉड के अक्रॉस जारी है यानि वह देखिए ना मेरा भाई जोर जोर बैखता है कि हाँ रेड लाइट और येलो लाइट के बार में समझाते हैं उसे किसी वीडियो में पिर बोलते हैं रड लाइट फिर एक डक्स क्रॉस करती है जब्रा क्रॉसिंग के थुरू देखा होगा अब ऍसमें अक्रॉस यहाँ पर इस case में भी across का use ही होगा तो क्या कहेंगे हम? हम कहेंगे The ducks are walking across the road क्या कहेंगे? The ducks are walking across the road अब आगे बढ़ते हैं अब तो हातियों का example होगा देखें यह जैसे कि मैंने बताया यह road है two dimensional और यह हाती एक side से दूसरी side तक जा रहा है हाँ है तो फिर इसलिए हम कहेंगे across और क्या कहेंगे? हम कहेंगे हम कहेंगे The elephant The elephant is स्विर इस elephant की बात कर रही हूँ The elephant is walking across the road आणि कि वो एक road एक side से दूसरी side पर जा रहा है और भी हम नदी का भी example देते हैं लेकिन दुबरा हाती का यह हाती नदी का उपार कर रहा है इसमा फिर उसके एक side से दूसरी side जा रहा है तो यह देखते हैं देखे यह river इस साइड से इस साइड पर यह यानि एक साइड से दूसरी side जा रहा है है आगे देखते हैं अब across देख लिए अब along देखते हैं हमने पहले क्या देखा था देखिए हमने पहले देखा था कि यह अक्रॉस यानि यह elephant इस side से इस side पर यह यानि एक side से दूसरी side पर जा रहा है अब यह यह elephant वही elephant रोड यह road है इस road के साथ साथ चल रहा है उसके साथ साथ चल रहा है उसको पाल नहीं कर रहा है उसको एक side से दूसरी side नहीं जा रहा है क्या चल रहा है उसकी साथ साथ चल रहा है तो फिर इसके लिए हम यूज करें कि along the elephant is walking along the road इसके बार मैंने पार्ट वन में भी थोड़ा से डिसकुस किया था लेकिन यहां पर दुबार डिसकुस करें ताकि थोड़ा recap भी हो जाएगा अब आगे मतलब जानते हैं अब यहां पर आप वीड़ देख कि कंफिस होंगे अब यहां पर आएगा कि इसे अलॉंग आएगा यहां पर आएगा अलॉंग अलॉंग और अलॉंग दोनों आएंगे कि आलॉंग यानि इनके साथ-साथ चल रहें और यहां पर चल रहा है अब लेकिन अगर यह यहां पर चल रहा होता तो फिर on नहीं along ही आएगा यह रोड तो यह हो गई ना रोड पर थोड़ी ना चल रहा है यह तो रोड की साथ साथ यहां पर चल रहा है लेकिन अगर यहाँ पर जैसे कि आप जानते हैं कि देखें यहाँ पर इसकी साथ सा चल रहा था रोड पे तो फिर आप यूज कर सकते हैं क्या यूज कर सकते हैं ओन भी उसकर सकते हैं अलोंग भी उसकर सकते हैं एक और एक्जम्पल जान्य दिस बड़ तो टाइगर का होगा देखिए ये टाइगर है ये ये भी इस टाइगर इस वाकिंग अलॉंग दे रोड देखिए यहां पर और भी हाथी की तरह है इस के साथ रोड पर चल रहा है रगता है कच्छी रोड है हाँ अब हमने रान अक्रॉस देख लिया अरब हम देखेंगे after it unfortunately was just in time to see it pop down I just fortunately was just in time यानि कि फिल्कुल ठीक समय पे थी उसे देखने के लिए कि वो rabbit hole पे पॉप डाउन कर रहा था rabbit hole के अंदर जा रहा था वो ठीक समय पे देखने के लिए मारी अगर भाग रहा हैं तो किसे अपने किसी के पीछые बाज रहे हुआ और वो और वो और वह ही जॉंप करने वाला है अगर आप लेट हो गे तो फेर छूंप करने और आपको अर नहीं आपकू स्क्ना यह देख पाया है कि rabbit hole पर बरो कहते हैं उसे बारो पर बीचिर देखिये mh barot पर बरो के अंदर जा रहा है यह पापडाउन है आलोग प्रकार पोप डाउन है अब इसक्स करेंगे यहां पर देखे, पहले पिच्चर देखे, फिर हम आपका मतलब भी जान लगी देखे, यह Alice है, Alice बिलकुल ठीक समय पर है, कि वो इस रबट को इस पर अंदर जाते पर दे, इस रबट होल, इस रबट होल के अंदर जाते पर जाते पर देख सके, pop down, to go, to go some place very quickly or briefly, that is either on a lower level, pop down, अब आप confuse होगे, pop down और jump down में क्या difference है, अभी आपका ये भी clear करती हूँ, मानिए, कि ये stairs है, stairs है, pop down मानिए, आप जल्दी से इनके ऐसे, ऐसे के करके नीच जा रहे हो, अभी दुबारा आपको अच्छे समझाते हूँ, या पर होगे, pop down, pop down का मतलब, मानिए, अगर ये stairs है, अगर ये stairs है, और pop down, अगर आप pop down का यूज़ कर रहे हैं, यानि कि वह एक stairs, वह ऐसे ऐसे, जल्दी में जा रहे है, धीरे धीरे तो walk down हो गया, अगर ये दीरे दीरे अराम से stairs के नीच के नीच जा रहा है, तो फिर walk down होगा, ये जल्दी में stairs के नीच जा रहा है, फिर pop down होगा, लेकिन अगर हम कहें, कि ये सीध एक छलांग में पंउच गये, तो फिर इसे कहेंगे, जब डाउन सिध्य एक चलांग गये और पॉजग गये जब रहें लेकर अराम से जारह है तो फिर वॉक डाउन अगर जल्दी में स्टेर्स के एक को चल के जा रहे हैं लेकर धीर है जल्दी जल्दी फटाफट वेरी कुईक्ली जारी तो फिर हम उस करेंगे पॉप डाउन सो ब्रेंट लो 흥 खोलो avaż भी आईसे चाता है मनिये अगर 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 राबिट होल्याव करते थे जबyu करते हैं अब यह अपको बताती हुं यह राविट होल पर भी ऐसा पॉप डाउन है यूज हुआ है अब आगे बढ़ते हैं अब पॉप डाउन ठीक है पॉप अप क्या होता है पॉप डाउन पॉप बिल्कोल डिफरेंट है देखें पॉप अप को मतलब इस इस समझना है अब आप देखें देखें च च मातलब मैं चाहना जाहनाँ के आपको असाटीच समझना है पॉप अचलाक से प्रकट हो जाना अब आप देखिए देखे, देखते जाए, देखते जाए, आगया ना, लेकिए, एक मिरेटिस में, हाप्पी बड़र लिख देती हूँ, ओहो, देखे, अब देखते चाहिए, आप ये चलते गए, आगया ना, देखे, ये बिलकुल पॉप अप हो गया, यानि अचानत बड़ाम आगया, एक और देखते हैं, कि एक और बार देखते हैं देखे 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 देखते जाईए एक और बार देखते हैं आगे ना चलिए एक और बार आएगा पाव यह हुआ पॉप पॉप अब देखे अभी वाइट करल का है धड़ाम धड़ाम भूम भूम आगे ना इसे कहेंगे पॉप अब आगे पॉप-प का मतलब हमने जानली अचानक से आ गया लेकिन कोपावा कभी कभार computer में भी यूज हो सकता है और वो कैसे दो प्रकार से यूज़ाते है पहला प्रकार यह है a list of choices that is shown on a computer screen when the user requests it means कि यहां देखो यहां पर इसने button दबाया किसी वेक्ति है जिसने button दबाया पर यह पूरा pop-up menu आ गया pop-up menu so यहां पर है select the option from the pop-up menu यहां एक option चुनी यहां पर desktop, documents, downloads, music, pictures, videos सारे ऐसे options है उन बसे यह इसे कहते है pop-up menu क्या कहेंगे? क्या कहेंगे? pop-up menu इसे कहेंगे pop-up menu pop-up का एक minute, pop-up का एक और मतलब है वो है a new window that opens quickly on a computer screen in front of what you are working on pop-up मतलब एक अचानक से Windows screen प्रकट हो गए इस पर अचानक से Windows screen आ गए इस नहां पर कहेंगे और आप काम करेंगे अब यह आपको एक example भी देखती हूं दिखाती हूं देखिए यहां पर उस loading process चल रहा है और अब देखिए यह pop-up हो गया यह बी यह बी यह बी यह बी यह बी इस कितने सारे pop-up हो गया है कितने सारे pop-up हो गया थे अब एक और बार देख लेंचे आहां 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 यह pop-up यह pop-up यह pop-up सारे pop-up हो गया तो सी इज इज ओव विंडोस हाव पॉपड अप पॉपड आप तोरी मुझे थोड़ी खासी है लेकिन प्लीज माइं मत कीजिए यह पॉपप का एक और मतलब होता है वह बीजेखिते हैं a shop restaurant that operates only temporarily, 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 temporarily today I saw a new pop-up restaurant in our neighborhood पॉप मानने की temporary restaurant यह फिर फिर शॉप temporary है यानि एक दो महिने रहेगा फिर बाद में कहीं और फड़ाएक कहीं आँ चला जाएगा जैसे की यह example में कह रहे है कि मैंने आज neighborhood में एक नया pop-up restaurant देखा है यानि की pop-up मानने कुछ देर तक रहेगा पर कहीं आँ चला जाएगा temporary है यह पर भी लिखा है pop-up oh ho देखिए यह पर भी pop-up लिखावा है pop-up restaurant है यह क्या है pop-up restaurant है pop-up दो लिखे गई होगा ना ठीक है pop-up का मतलब a short sharp sound like something exploding for example I heard a pop and the lights went out यानि मैंने pop-up sound यानि मैंने pop-up sound कुछ ऐसी होती है अब दूसरा मतलब जानते हैं if your ears pop you experience noise and feeling in your ears as a result of a sudden change in air pressure especially when an aeroplane takes off or lands especially when an aeroplane takes off or land for example my ears always pop when the aeroplane takes off यानि कि देखिए जब आप aeroplane भी जाते हैं जब aeroplane take off करती है या फिर land होती है जब वो aeroplane airborne होती है यानि ऐसे तब आपको feel नहीं होगा लेकिन जब यह take off करती है और फिर land करती है फिर आपको जरूर feel होगा फिर आपको जरूर feel होगा कि आपके कान में कुछ जीब जीब जो होते ना कुछ ने कुछ हो रहा है तो उसे गहेंगे POP अगर आपने मेरा aeroplane वाला वीडियो देख लिया होगा तो आपके बार में अच्छी तरह से पहली तरह से जानते होंगे ते लिए एक और बार उसके एक क्लिप दिखा देती है हाई I can't do anything my ears are popping जीब जीब लैंड हो रही है मेरे ears pop हो रहे थे EDM selected to pop ठीके POP YOUR CLOGS जीब ना to die For example I'll leave all my money to an orphanage when I pop my clogs जीब ना सारा पैसा जीब जीब मर जाओंगी जीब में मर जाओंगी POP YOUR CLOGS जीब ना जीब दूसरा जानते Pop the question to ask someone to marry you Pop the question For example I popped the question to your mother ये मेरे अपने पाप ये मेरे बुक में आया था Yes Pop the question Pop the question Pop the question की जीब स्टोरी बुक में आया Pop the question मैं सोची ये क्या होता है Papa मेरे अपने ममा से पुच्छा ममा busy थी तो ममा ने पापा के अभेश दिया पापा ने मुझे बताया कि ये पापा का मतलब To ask someone to marry you बताय फिर उन्होंने कहा I popped the question to your mother उन्होंने भी ये एग्जामपल ये क्या कि मेरे पापा ने मेरे ममा को शादी के लिए पुच्छा मेरे पापा बोल रहे है I popped the question to your mother दूसरे तीसरा एग्जामपल तीसरा इडियम देखते है Your eyes pop out of your head मतलब Extremely surprised to see स्थ ये मतोच ये स्थ है ये something का short form है Something का short form क्या है? S-T-H Something का short form है लेकिन ये क्या है? ये है Something ये something का short form है आप confused मत होई है S-T-H For example When I saw the money in his bag My eyes popped out of my head Popped out of my head मतलब असे बहुत सर्प्राइज हो जाना कभी कपार अपने कहीं देखा भी होगा कि आंके ब्रूं करके चलियाती है ना सर्प्राइज में यानि की पॉप्प्ड आउफ में है यानि की बहुत सर्प्राइज हो जाना For example जब मेर अपने भाई जब मेर पैसा उसके बैग में देखा मैं बिल्कुल आश्चरी चकित हो कहीं Means I My eyes popped out of my head My eyes My eyes popped out of My head एक और एक्जम्पल बताती हूं When I saw my toys in my brother's bag I My eyes popped out of my head Sorry जब में बहुत आश्चरी चकित होगी अब हम Pop down ठीक है To see it pop down A large rabbit hole Large rabbit hole Under the hedge यहां पे hedge का मतलब क्या होता है और rabbit hole का मतलब क्या होता है अभी बताती हूं Rabbit hole अप्सोच रहे कि मैंने प्रीवियस पार्ट में भी rabbit hole समझा है था Warren Yadhana Warren Yadhana यहां अभी underline क्यों कर रुखाए अभी मैं आपको थोड़ा और detail में पढ़ाने की कोशिश करूँगी यह फिर थोड़ा recap आपकी तरह भी मान लीजे यहां पे hedge का मतलब भी चानते हैं यहां पर पहले मैं पताना चाहूंग की यहां पर pop down कौन सी यहां पर यहां पर पर पोपड़ाउन है यह वह पवडूर नीहां आशानकर द्रॉल मेने कीडियों वहालर समझाये था ना अचानक जाना एशिव मैने रैब्बिट होल या बीन डेटिय sophisticated पोफ दाउन दाउन अलाज रैबिट होल अंडर एज्ट रैबिट होल का मदलब चाहिक होता है रबिट हो हम कहते हैं बरो बरो उसका मतलब होता है a hole in the ground dug by an animal such as a rabbit especially to live in यानि एक होल है जो किसी जानवर से डग हो गया है उसे कहते है किसी जानवर ने खोदा है जान दिये जिये मैंने कहा मैं कह रहा हूं for example rabbit यानि कोई ऐसा जानवर ना कि specially कोई ऐसा जानवर ना कि बस rabbit कोई ऐसा जानवर जिसने एक खड़ा ख़वत रखा हो जिसमें वो रहे इसमें वो रहता है तो इस rabbit ने भी ये rabbit hole बरो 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 कितने सार बरो rat के लिए भी उस होता है for example rats have burrowed into the bank of the river sorry यह पर bank का मतलब आपको जरूर पता होगा अगर आपने previous part देखा है तो फिर आपको bank का मतलब पता है लेकिन अगर आपने previous part नहीं देखा तो फिर जल्दी से जाके देखी लीजिए आपको bank का मतलब बहुत अच्छे से समझा के रहे पता है मैंने वहाँ पर आपको bank का मतलब बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा rats have burrowed into the bank of the river यानि कि rats ने अपना घर जो बरोड खड़ा कोलने से बनता है ना बरो एक बरो बना के sorry rats have burrowed into यानि कि rats उन्होंने एक खड़ा जो होता है न वह एक खड़ा प्रकार का बरो जो होता है वह नदी के किनार उने बना के रखा है दूसरा मतलब जानता है to search for something दुबारा STH full form of short form of something STH is the short form of something as if but again to search for something as if but again यानि किसी चीज को ऐसे ढूड़ना कि आप तो ऐसे ढूड़ना कि लग रहा है कि को खोज रहा है कि कोई खोज रहा है sorry for example I borrowed through the clothes in the drawer looking for a clean handkerchief यहाँ पर ध्यान दीजिये handkerchief नहीं handkerchief d silent है क्या हैगा handkerchief handkerchief और इस example का मतलब होता है कि मैं ऐसे अलमारी में ऐसे प्रकार से कप्ड़े ढूड़ने लगी ऐसे प्रकार से अपने एक इस का मतलब होता है इस example का मतलब होता है कि मैं अलमारी में एक ऐसे प्रकार से clean handkerchief यानि एक clean roomal ढूणने लगी ऐसे ऐसे ढूणते है ना कप्ड़े को ऐसे बखेर देना पूरी तरह से एक clean handkerchief की खोज में rabbit hole rabbit hole का मतलब एक और भी होता है rabbit hole ना की बर्रो rabbit hole का मतलब होता है a complicated or difficult situation especially one that is difficult to get out यानि की cuttin situation या फिर एक cuttin situation जिससे बहुत मुश्किल है बहार निकलना for example I once went down that political rabbit hole यानि में एक बार rajaneetियों में rajaneetियों की जैसी difficult situation में फस गई थी जली गई थी और फस गई थी में एक बार अब rabbit hole देखते हैं चली अब rabbit hole के इंदर जाते है घूमी घूमी काते है ओ मसा रहा रहा या लग रहा है कि कभी खतम ही नहीं है लग रहा है कि खतम कभी होगा ही नहीं जैसे आप आगे पढ़ेंगे आपको पता चलीगा कि लगेगा कि यह rabbit hole कभी कतम ही नहीं होगा देखिए कितना ऐसे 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 rabbit hole माज़ेदार है ना अब मैं दुबार आगर आप जानते हैं तो यह slide वही slide है जो मैंने उपने previous part में आपको समझाए थी लेकिन अब मैं आपका rabbit hole या burrow और warren में से difference भी बताती हूँ warrens यानि यानि कि यह पूरा यह एक ऐसे कही से भी जा सकते हैं कही से भी निकल सकते हैं और rabbit hole मतले यही से जाएंगे और यही से निकलेंगे अगर यह वाला इलाका ना हो तो फिर यह क्या होगा rabbit hole या फिर बर्रो बर्रो होगा यही से निकलेंगे और यही से बहार निकलेंगे यह से बाहर निकलेंगे लेकिन वारन मतलब कि यहां से अंदर जाके यहां से निकल सकते हैं और यहां से जाके यहां से बाहर निकल सकते हैं कहीं से बंदर जाओ कहीं से बाहर आओ वह सब लोग इस सब राबिट होल्स और फिर बर्डो एक दूसरे से कनेक्टर हैं All these are connected to each other अब आपको ये तो अच्छी तरह से समझ में आए गया होगा अब हैज का मतलब जानते हैं यहाप है हैज का नाउन के रूप में मतलब होता है A row of bushes or trees planted close together at the edge of a garden or field to separate one piece of land from another यानि कि जाड़िदार बाड जो एक खेत या बगीचे को दूसरे से हलग करती है अगर आपको हिंदी पढ़ने आती है तो फिर आपको यहाँ से पढ़ सकते हैं यहां पर दिखाऊ पर बीच पर बूसित की डगी रहती है तो फिर इस से खेह उस बुशिस की रो को हम कहेंगे हैज क्या कहेंगे हैज कभी कभास रोड़कों में भी होता है मैंने अपनी नेटिव लेस जैपूर में बार बार देखा है यह एक रोड यह एक रोड यानि इस रोड से जाएंगे इस रोड से जाएंगे और इस रोड से आएंगे उसके बीच कि ठिखें voilà दखिげ लेकिन हें मतलब है लेकिन हम नाउन रूप में के दigence देखिए यह जार है यह पुरा है है क्या है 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 चैनल दोड़ रही है देखिए इस पार्ट इस पार्ट करने वाली यह बुश जो पूरी बुश है न यह बुशेज जो तिन इसे हम कहेंगे हैज क्या कहेंगे हैज अब जानते हैं हैज का वो अब के रुप मतलब की को लिमेट सम्थिंग से वियरली यारी किसी चीज को लिमेट कर देना देखिए यह बी देखिए एक गार्डेनर है इनको काट रहें को लिमेट कर रहें इतनी अच्छे से पूरा होने के बाद आपको बहुत अच्य लगा देखिए जो काट रहना है इसको इसे लिमेट करने की कोशिश करे है कहीं यह उग पर से कहते हैं इन सब कोई ग्रुप में चाहता है ताकि एक रोम हो जाए देखिए ताकि एक रोम में limit हो जाये तो इसे कहते हैं this gardener is hedging the plants प्लांट्स उसे यह plants के रोज़र एक क्रार से उदूर करता है इसको भी hedge ही कहता है hedge work group में एक और भी मतलब बता है वो भी जानते है to try to avoid giving an answer or taking any action for example please don't hedge and tell me what you really think hedge मतलब की इस situation यानि की hedge मतलब की अगर आपको कोई question पूछ रहे इधर-दर की बाते करते हो for example if someone in asking a question and you beat around the bush इधरिंक कोई आपको कुछ question पूछ रहे है और अबज intellect की बाते करते हो for example if someone is asking your question and're beating around the push यानि इधर-दर दर की बाते करते हो उसकी direct question का direct answer नहीं देते हो या इसका question को avoid करते हो तो फिर से कहेंगे है जिया आप एक्जांबल में देखिए प्लीज डोन है कोई कह रहा है कि इद दर की बाते मत करो यानि कोई कह रहा है कि मेरे क्वेश्चन को को अवॉइड मत करो और मुझे बता दो कि तुम कि इसकी क्या सोचते हो इसके बारे में सच्छी में अब हमने हैज का भी मतलब जान लिये अब पढ़ते हैं आगे पढ़ते हैं इन अनदर मोमेंट डाउन वेंट आलस आफ्टर एट यहां दुबारा इट है और वो क्यों कि यहां पर खरगोश ना तो मेल है ना तो फिमेल है यहां को नहीं पता इसलिए हमने उस क्या है इट इन अनदर मोमेंट डाउन वेंट आलस आफ्टर एट नेवर वंस कंसिडरिंग हाव इन दो वर्ल शी वस तो गेट आउट अगें यानि वो वह भी उसके साथ साथ कूद गई यानि की वो भी उसके साथ रैबिट होल के साथ दॉम और उसने एक बार भी ने शोचा कि हाँ वो बाहर कैसे निकले अंदर तो चले जाएगी लेकिन बाहर कैसे निकलेगी उसे एक बार भी यह ने शोचा आलस एक वर रबट होल के अंडर जारिये और इसम नहीं सोच रिए कि अंडर जाएगी नहीं सोच रिये कि अंडर जाएगी लिए बाहर कैसे है यी बिना समय गवाई बिलकुल नहीं लिए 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 गई बिलकुल लाइगी तो बी चुनियुद byee bye see in the next video and if you've liked this video then don't about to like, share and subscribe to this channel. And yes do meet me in the next part, part 3. Bye bye. See you in the next video.